Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में मैं आपको नीट एग्जाम के बारे में बताने वाली हूँ, ठीक है, किस तरह से आप प्लस वन प्लस टू से ही अपने नीट एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट कर कर सकते हैं। सो इन चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एंड तक बने रहिएगा पूरी जानकारी लेने के लिए। और इससे अलावा इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि अगर आप अनअकैडमी के थ्रू पढ़ना चाहते हैं और अपने नीट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं SIMAR10, इससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। सो ध्यान से सुनिएगा आज की बातें। देखिए, जैसे कि आपको पता है कि नीट एग्ज़ाम जो होता है वो एम बी बी एस में एडमिशन लेने के लिए होता है। तो अगर आपका सपना डॉक्टर बनना है, आजकल ज़्यादातर पेरेंट्स का सपना होता है कि हमारे बच्चे डॉक्टर बने, है ना, तो उसके लिए आपको एम बी बी एस का के लिए नीट का एग्ज़ाम क्लियर करना है। सो, ये जो नीट का एग्ज़ाम होता है एक्चुअल में <clears throat> फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी इनके बेस पे होता है। प्लस वन प्लस टू में अगर आपने साइंस स्ट्रीम रखी है तो आप ऑब्वियसली इसके लिए प्रिपरेशन करना चाहते होंगे। दो तीन बातें ध्यान से सुनिएगा। किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए सबसे ज़रूरी होता है उसके सिलेबस को एनालाइज करना ठीक से, ठीक है। आपको सिलेबस ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ना, ध्यान से पढ़ना है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस कहीं से भी किसी भी सोर्स से आपको अवेलेबल होते हैं। This is very important, please उनको एनालाइज कीजिए, पता लगेगा कि क्या क्या पूछा जाता है नीट के एग्जाम में, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा इधर उधर ऐसा उसा मतलब नहीं पढ़ना, जस्ट रेलिवेंट चीज़ों की तरफ जोर देना है। अपने नोट्स बनाने हैं, सेपरेट नोट्स। कभी भी ऐसा मत सोचिएगा कि किसी कोचिंग कोई कोचिंग आपने ज्वाइन कर ली, कहीं से पढ़ रहे हैं तो जस्ट उसके नोट्स पर रिलाई नहीं, प्लीज़ दूसरे के नोट्स पर रिलाई मत कीजिए, अपने खुद के नोट्स बनाइए। जो आपके नोट्स हैं उनको आप जितनी बेहतरीन तरीके से आप उनको समझ सकते हो, किसी दूसरों के नोट्स को नहीं समझ पाओगे, ठीक है। शॉर्ट नोट्स बनाइए एग्जाम से एक दिन पहले पढ़ने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सिलेबस पता होना चाहिए, नोट्स आपको बनाने हैं और प्रीवियस ईयर्स एनालाइज करनी है। इन तीन चीज़ों को अगर आप दिमाग में रख लेते हो तो आप नीट के एग्ज़ाम में बाजी मार सकते हो। नीट का एग्ज़ाम डिफ़िकल्ट होता है निकालना, यस ऑब्वियसली हर कोई नहीं निकाल सकता। अगर आप दूसरों से थोड़ा सा अलग चलोगे तो ही आप नीट एग्ज़ाम निकाल पाओगे। दूसरों से अलग कैसे चल सकते हो कि आप अर्लियर जल्दी मतलब प्लस वन में ही स्टार्ट कर दीजिए नीट की प्रिपरेशन करना। प्लस टू के बाद लोग स्टार्ट करते हैं तो आप प्लस वन में ही कर दीजिए। दूसरी चीज़ कि आप अपने शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाइए और उनको रिवीजन उनकी फ्रिक्वेंटली कीजिए, हफ्ते में एक बार, दो हफ्ते में एक बार, मतलब उनकी रिवीजन करते जाइए। ऐसा नहीं है कि एक बार नोट्स बना लिए महीने बाद पढ़ेंगे, सो ये बहुत ही गलत तरीका होता है। सो ये एक दो तरीके हैं जो आपको <clears throat> नीट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए अपने दिमाग में रखने हैं। नीट एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद एम बी बी एस में आपको एडमिशन मिल जाएगी। सो एक चीज़ ज़रूर दिमाग में रखिएगा, जब भी आपका पढ़ने का दिल ना करे या जब भी आपको लग रहा है कि ये बोरिंग सी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी अब बस हो गया, मुझसे तो नहीं होता, तो याद रखिएगा उस टाइम को, उस मौके को जब आप एमबीबीएस में एडमिशन मिल जाएगी, एमबीबीएस कर लेंगे और डॉक्टर बन जाएंगे। जब आप डॉक्टर बन जाएंगे तो कैसा फीलिंग, कैसी फीलिंग आपको आएगी, वो फीलिंग अब लेके देखिएगा तो आपकी सारी मोटिवेशन, डीमोटिवेशन जो है वो ख़त्म हो जाएगी। बस अब, अब वो फीलिंग लेके देखिएगा इस टाइम पर। मैं हमेशा ऐसा ही करती होती थी, जब मेरे ड्रीम एग्ज़ाम मुझे क्लियर करना था, मैं हमेशा यही सोचती थी कि उस ड्रीम एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद मैं आ, किस लेवल पे होंगी, वो फीलिंग अब लेके देखिएगा, ठीक है। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है इनके लिए एनसीईआरटी बुक्स जो है, नीट एग्ज़ाम के लिए एनसीईआरटी बुक्स बहुत हेल्पफुल रहती हैं आपके लिए। Uh, कई बार आपको इतने बेसिक्स क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये होते तो बहुत बेसिक्स हैं लेकिन जस्ट घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। सो अगर आपका एनसीईआरटी का बेस क्लियर होता है तो उससे आपको बहुत हेल्प मिलती है। तो एक तो अच्छा सा कोचिंग आप ज्वाइन करेंगे और एक आप एनसीईआरटी की बुक्स की मदद कर लेंगे, ये दो चीज़ें। और एक मैंने पहले आपको तीन चार और टिप्स बताई हैं, इन सब चीज़ों को फॉलो करके आप नीट एग्जाम आसानी से क्लियर कर पाएंगे, ठीक है जी। सो यही मैंने आज की वीडियो में आपको बताना था। इसके अलावा आप अनअकैडमी पर नीट की क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेरा कोड SIMAR10 यूज़ करके टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। अगर सेशन, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा। Thank you very much for watching, take care.